तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका दोबारा हमारा इस यूट्यूब चैनल पे, जो कि आपका अपना Agriculture Students Academy. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं अपने नए टॉपिक के ऊपर, जो कि अपना Agriculture Cooperation. प्रीवियस टॉपिक्स में मैंने आपको <clears throat> रीजनल रूरल बैंक के बारे में बताया था और उसके प्रीवियस में लीडर बैंक स्कीम, केसीसी, किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में बताया था। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप, आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं विजिट किया है तो प्लीज़ जाके एक बार ज़रूर उसे विजिट करें, ताकि आपको इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट आए। Agricultural Finance के बारे में तो हमने जान लिया, एग्रीकल्चर कॉपरेशंस के बारे में हम अब जानेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे साथ बने रहिए इस चैनल पे आखिरी टाइम तक, ताकि आपको ये lecture अच्छी तरह से समझ में आए। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का lecture. पहला फ्रेंड्स का मीनिंग जानेंगे, फिर definition और इसके objective जानेंगे। आज का lecture थोड़ा छोटा होने वाला है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, मीनिंग पे आते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए, पहले हम समझते हैं कि Agriculture Cooperation होता क्या है। देखिए फ्रेंड्स, कुछ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स जब किसी एक कॉमन गोल को अचीव करने के लिए, ठीक है, ग्रुप फॉर्म करते हैं, ठीक है, कि स्पेशली एग्रीकल्चर सेक्टर में, तो उसको एग्रीकल्चर कॉपरेशंस कहते हैं। definition में वही लिखा हुआ है। देखिए, cooperation is volunteer association of person for achieving a common goal. किसी भी कॉमन गोल को अचीव करने के लिए जो भी पर्सन्स होते हैं वो जब ग्रुप बनाते हैं तो उसको हम कोऑपरेशंस कहते हैं, ठीक है। It generally means working together for a common goal. जैसा मैंने बताया, किसी एक कॉमन गोल को अचीव करने के लिए it indicates joint effort and coordinated action of all the members of the association. मतलब कि सा-, अ, उनको उनका एक दूसरे का साथ तो चाहिए ही मेंबर्स के साथ, मेंबर का, साथ ही साथ जो भी वो अपना एफर्ट्स दे रहे हैं उस कोऑपरेटिव या उस वर्क को अचीव करने के प्रति, वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए। एग्जाम्पल में जैसे देखिए, प्रोड्यूसर्स कोऑपरेटिव्स हो गया, कंज्यूमर कोऑपरेटिव्स हो गया, मार्केटिंग कोऑपरेटिव्स हो गया, क्रेडिट कोऑपरेटिव्स हो गया, मल्टीपर्पज़ कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हो गया, एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब आते हैं फ्रेंड्स के definition पे। मीनिंग तो क्या होता है, definition जो आप अपने एग्जाम शीट, आंसर शीट में लिख सकते हो, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू हार्बर कैल्वेंट, ठीक है, cooperation is a form of organization wherein persons volunteer associate together on the basis of equality for the promotion of common economic interest of themselves. जैसा मैंने definition में बताया फ्रेंड्स, यहाँ मीनिंग में जैसा बताया वैसे यहाँ पे definition में भी है, कोई ज़्यादा चेंज नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, cooperation helps in protecting the weak, provides equal justice to all the promote welfare of the society. Friends देखिए, जो भी कोऑपरेटिव सोसाइटी या कह सकते हो, cooperation, cooperation, agriculture cooperation जो होता है ना, वो वीकर सेक्शन को ही सपोर्ट करता है ज़्यादातर। उनको बराबर में रखना और उनको जस्टिस यानी कि इंसाफ दिलाना, यही इनका काम होता है। ठीक है, इनको ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि जो भी वीकर सेक्शन को लोन नहीं दिए जा रहे हैं, उनका भी कुछ उपाय किया जाए, सोल्यूशंस निकाले जाएँ। ठीक है, इनका स्पेशली ये मोटो भी है फ्रेंड्स इस इन ऑपरेशंस के लिए, each for all and all for each. Each मतलब सबके लिए बराबर, सबके लिए और सबके लिए बराबर, एक ही बात है। जो मोटो बोलिए इनको, ईच फॉर ऑल या ऑल फॉर ईच, एक ही है। आते हैं फ्रेंड्स के objective पे। इसका जो छोटा सा ये मैंने definition दिया है वो ऑल दो कोऑपरेटिव के बारे में ही है, कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में ही है। ठीक है, आते हैं इसके objective पे डायरेक्टली। पहला objective ये है फ्रेंड्स कि ये जो है ना अपने ही मेंबर्स के अमोंग सेल्फ रिस्पेक्ट और सेल्फ रिलायंस बिल्डअप करते हैं, डेवलप करते हैं। ठीक है, इन कॉपरेशन में, ताकि एक दूसरे के प्रति अगर किसी भी कॉपरेशन में, ऑर्गेनाइजेशन में अगर एक दूसरे के प्रति हम इज्जत नहीं करेंगे अपने कलीग्स, अपने फ्रेंड्स के साथ, और साथ ही साथ सेल्फ रिलायंस नहीं होंगे, यानी कि <clears throat> हम खुद की, खुद पे भरोसा नहीं करेंगे तो हम दूसरों पे कैसे कर पाएंगे। तो यही इस कॉपरेशन में डेवलप किया जाता है। सेकेंड objective ये लेके चलते हैं, to buy and produce quality goods, tools, equipments and raw materials to the end customer. सही बात है, गुड टूल्स, इक्विपमेंट्स या रॉ मटेरियल जो आप कह लीजिए, जो भी ये प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, या कह सकते हो आप खरीदते हैं किसी भी बायर से, कस्टमर तक पहुंचाने के लिए, वो गुड क्वालिटी या बेस्ट क्वालिटी का होता है। वो इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि इनका जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो प्रॉपरली वर्क कर सके। साथ ही साथ हम ये, ये इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि गुड क्वालिटी तो मिले ही कस्टमर्स को, साथ ही साथ अच्छा रिव्यूज़ भी मिले इनके कॉपरेशंस को। थर्ड पॉइंट ये friends, to associate with government and other organisation of similar business. सही बात है, आ, मान लेते हैं कि वो कोई भी एक मशीनरी बनाने का काम करते हैं, कोई भी एक कॉर्पोरेशन कोई मशीनरी या न्यू इक्विपमेंट बनाने का काम करती है, गवर्नमेंट भी इसी लाइन में है मान लेते हैं, तो ये क्या करेगी, उस गवर्नमेंट के साथ मर्ज हो जाएगी ताकि इनका भी फ़ायदा हो और ज़्यादा से ज़्यादा वीकर सेक्शंस को ये सारे मटेरियल प्रोवाइड किया जा सके गवर्नमेंट द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट ये friends, to undertake those activity that caters to the welfare and well being of the member and society. तो देखिए फ्रेंड्स, उन एक्टिविटीज़ को हम ध्यान से वर्क करेंगे वेलफेयर के लिए या well being of the member के लिए सोसाइटी में, जो उनके लिए फ़ायदेमंद होगा। ऑब्वियस बात है कि कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी तब वर्क तभी करती है जब उनका काम ठीक से चल रहा हो। अगर ना चल रहा हो काम तो वो उसको और बेहतर करने की कोशिश करती है। ऑल्दो यही है इस पॉइंट में।
सेकंड लास्ट पॉइंट में यह कहा गया है friends, to promote unity amidst the members and remove any sort of internal competition. यानी कि होता है ना विवाद हो जाना अपने मेंबर्स में या ग्रुप ऑफ मेंबर्स के बीच में, तो वो होने से रोकती है ये, ठीक है। साथ ही साथ अपने यूनिटी, अपने एकता को ये प्रमोट करती है सोसाइटी में। लास्ट पॉइंट ये friends, to practice transparent and fair business dealing. सही बात है, अगर कस्टमर्स के साथ आप ट्रांसपेरेंट रहेंगे, आंखों में धूल नहीं झोंकेंगे, साफ साफ सच्ची उसको बताएंगे, हर टैग देंगे, प्राइस, हर चीज़ क्लियर, हर चीज़ क्लैरिटी के साथ उस कस्टमर को आप डील करेंगे, तो ऑब्वियस बात है आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आएंगे, अप्रोच करेंगे आपको। तो ये कुछ objectives थे फ्रेंड्स आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी के। आज तक के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन हिट कर दीजिए, साथ ही साथ लाइक का बटन भी हिट कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। लिंक में मैं Telegram group आपको शेयर कर दूंगा, आपको अगर नोट्स चाहिए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको शेयर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट lecture वीडियो में, तब तक के लिए सी बाय बाय।